Hello everyone, welcome back to our channel sweet home kitchen S H K. आज हम आपके लिए एक south indian breakfast की रेसिपी लेकर आए हैं। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। हमने इसमें दो टाइप की चटनी और सांभर बनाया है। इंस्टेंट इडली बनाने के लिए इस रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखें। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। एक कप साबुत उड़द दाल को अच्छे से वॉश करके एक घंटे तक भिगो कर रखें। तीन कप होममेड चावल की सूजी को एक से दो घंटे तक भिगो कर रखें। अब एक ग्राइंडर में भिगोई हुई उड़द दाल डालें। इसे अच्छी तरह से ग्राइंड करें। ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करें। इसे अच्छी तरह से ग्राइंड कर ले। देखिए हमारा बैटर एकदम स्मूथ बन चुका है। अब इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर ले। अब भिगोए हुए चावल की सूजी में से एक्सेस पानी निकालकर इसे भी सेम बाउल में ऐड करें। इसमें अपने स्वाद के अनुसार शिंदा नमक ऐड करें। इसे अच्छी तरह से मिक्स करें। अब इसे ढककर धूप में रख ले या फिर कोई भी गर्म जगह में रख ले। आइए तो अब हम चटनी बनाते हैं। एक मिक्सी के जार में दो टेबलस्पून रोस्ट की हुई मूंगफली ऐड करें, दो टेबलस्पून फुटाने, दो टेबलस्पून ताज़ा नारियल, तीन से चार हरी मिर्च, एक टीस्पून जीरा, नमक स्वाद अनुसार। अब इसमें पानी ऐड करके इसे ग्राइंड कर ले। हमारी चटनी तैयार है। अब इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर ले। अब इसे साइड में रख दे। दूसरी टाइप की चटनी बनाने के लिए मिक्सी के जार में दो टेबलस्पून मूंगफली ले, दो टेबलस्पून फुटाने, तीन से चार हरी मिर्च, एक टीस्पून जीरा, नमक स्वाद अनुसार, दो टेबलस्पून ताज़ा नारियल, तीन से चार लाल मिर्च, एक रफली चॉप किया हुआ टमाटर, छः से आठ कड़ी पत्ते। इसमें ज़रूरत के हिसाब से पानी ऐड करें। एक टीस्पून सौंठ पाउडर। अब इसे ग्राइंड करके इसकी चटनी तैयार करें। अब हमारी चटनी तैयार है। इसे भी एक बाउल में ट्रांसफ़र करके साइड में रख दें। चटनी पे तड़का लगाने के लिए एक तड़का पैन में एक टेबलस्पून तेल गरम करें। इसमें हाफ टी स्पून चना दाल और हाफ टी स्पून उड़द दाल ऐड करें। राई और कड़ी पत्ता ऐड करके फ्लेम ऑफ कर ले। अब चटनी पर इसका तड़का लगा ले।
हमारी दोनों चटनी तैयार है। इसे साइड में रख दें। सांभर बनाने के लिए हाफ कप तूर दाल को भिगो कर रखें। इसे पकाने के लिए दो सीटी ले। दो टेबलस्पून इमली को आधे घंटे तक भिगो कर रखें। हमारी दाल पक चुकी है, अब हम इसे ब्लाइंड करेंगे। एक हांडी में दो टेबलस्पून जितना घी गरम करें। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून राई, एक टीस्पून जीरा, हाफ टी स्पून हींग, दो स्लिट की हुई हरी मिर्च, कड़ी पत्ते, एक टेबलस्पून खिसा हुआ ताज़ा नारियल, आठ से दस टुकड़े सज्जन की फली। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करें। एक टेबलस्पून जितना खीरा, एक टमाटर को रफली चॉप करके ऐड करें। एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक टेबलस्पून धनिया पाउडर। अब इन सभी को अच्छी तरह से मिक्स करें। अब इसमें भिगोई हुई इमली का पल्प ऐड करें। अब इसमें ब्लाइंड की हुई दाल ऐड करें। इसमें ज़रूरत के हिसाब से पानी ऐड करें। इसमें अपने स्वाद के अनुसार नमक ऐड करें। एक टेबलस्पून सांभर मसाला। चेरी टोमेटोज़ को हमने दो टुकड़ों में कट करके ऐड किया है। बारीक कटी हुई धनिया। इसे अच्छी तरह से बॉईल होने दें। बॉईल होने के बाद फ्लेम ऑफ कर ले। तीन से चार घंटे धूप में रखने के बाद हमारा बैटर एकदम फ्लफ़ी हो चुका है। इसे अच्छी तरह से मिक्स करें। इडली की ट्रे को घी से ग्रीस करें। अब इसमें तैयार किया हुआ बैटर पोर करें। इडली कुकर में पानी गर्म कर ले। अब इसे इडली कुकर में डालकर छः से आठ मिनट तक पकने दें। हमारी इडली तैयार हो चुकी है। अब इसे एक सर्विंग प्लेट में निकालें। देखिए हमारी इडली कितनी सॉफ्ट बनी है। इसे चटनी और सांभर के साथ सर्व करें। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching the video. Please like, share and subscribe to our channel.